चलो।
बैठ के।
उस पर भी बैठ सकते हैं।
वो दिखेगा पीछे। या तो इधर बैठे और यहाँ से।
हाँ नहीं नहीं हाँ इधर बैठ सकते हैं।
यहाँ बैठ के यहाँ से ले सकते।
हाँ बहुत अच्छा आएगा बैठ जाइए। कसम से बैठ जाइए।
एक।
सभी लोगों को प्रणाम। फेसबुक पे हमारे जितने साथी यहाँ जुड़े हैं, हम चाहेंगे कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करें। शेयर का बटन ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग दबाएँ <clears throat> ताकि हमारी बात जो है सभी लोगों तक पहुँच सके। आप लोगों को हम बताना चाहेंगे, लेकिन सबसे पहले विजयदशमी की हम शुभकामनाएँ देते हैं आप सभी लोगों को और उम्मीद करते हैं कि इस कोरोना काल में आप सब लोग सुरक्षित होंगे, स्वस्थ होंगे, ये हमारी कामना है। और हमने तो आप जानते भी हैं, नवरात्र में कलश बैठाया था, हमारे जैसे बहुत लोगों ने कलश बैठाने का काम किया होगा। कलश बैठाते हैं लोग तो संकल्प लेते हैं, लेकिन आज भी विजयदशमी के मौके पे भी आज हम लोगों का चुनावी प्रचार लगभग नौ जगह था। <clears throat> लखीसराय से शुरुआत थी, गया के इलाका, बाराचट्टी, इस्लामपुर, काराकाट, आरा और आपका जगदीशपुर में भी हम लोगों का प्रोग्राम था। लेकिन आज नौ प्रोग्राम में से हम आप लोगों को सूचना देना चाहेंगे कि नौ में से केवल छः जगह हमने चुनावी जनसभा की, तीन जगह काराकाट और जगदीशपुर और आरा में जो है हमने वो सभा पूरा हम नहीं कर पाए। आपको हम बताना चाहेंगे कारण इसलिए है क्योंकि हम इस्लामपुर में फंसे हुए हैं। इस्लामपुर में हम लोग फंसे हुए थे। उसके बाद हम लोग जो है किसी तरीके से हेलीकॉप्टर ख़राब हो गया था। हेलीकॉप्टर ख़राब होने के कारण किसी तरीके से हम लोग पटना इसको लाए, पटना हम लोग पहुँचे। लेकिन बाकी का जो तीन प्रोग्राम जो बचा हुआ था, नौ में से सिर्फ छः हो पाया, जो आपका काराकाट हो, जगदीशपुर हो या आरा की जनसभा को हम संबोधित नहीं कर पा रहे हैं, नहीं जा पा रहे हैं, क्योंकि तकनीकी खराबी हेलीकॉप्टर में आ पड़ी है। किसी तरह बड़ा मुश्किल से हम लोग इस्लामपुर में फंसे हुए थे तो पटना हम लोग पहुँचे हैं। तो मैं जो भी हमारे काराकाट की महान जनता है, जो सभा में हज़ारों की संख्या में वहाँ उपस्थित थे, जो हमारे जगदीशपुर, भोजपुर के इलाके जगदीशपुर विधानसभा में जितने हमारे साथी जो वहाँ पहुँचे, उन सबसे क्षमा चाहेंगे। और आरा सदर में जितने साथी हमारे वहाँ पहुँचे हुए हैं, उन सबसे हाथ जोड़ कर के माफ़ी चाहेंगे कि हेलीकॉप्टर ख़राब होने के कारण हम आप लोगों के बीच नहीं आ पाए। मैं आप सब लोगों से ये कहना चाहता हूँ कि काराकाट से हमारे उम्मीदवार माले पार्टी के तीन तारा चुनाव चिन्ह है, भाई अरुण जी को आप लोग एक एक वोट दे करके जिताने का काम कीजिए। और जगदीशपुर से आरजेडी महागठबंधन के प्रत्याशी लोहिया जी हैं, उनको आप लोग वोट दे करके जिताने का काम कीजिए। और आरा सदर से माले के महागठबंधन के प्रत्याशी कैमुद्दीन अंसारी साहब जी खड़े हैं, उनको आप लोग एक एक वोट दे करके जिताने का काम कीजिए। और हमको लगता है कि कहीं कोई कंफ्यूजन लोगों के बीच ना रहे कि क्यों नहीं पहुंच पाए, क्या कारण है, तो इसलिए हम सोचे कि एक फेसबुक लाइव के माध्यम से हम आप सब लोगों को सूचना दे दें, सूचित कर दें कि हम, मेरी मनोकामना थी कि हम आपके बीच आते, काराकाट की जनता से मिलने आते, वहाँ अरुण जी के लिए वोट मांगते, जगदीशपुर आते, लोहिया जी के लिए वोट मांगते, आरा सदर आते, वहाँ अंसारी साहब के लिए वोट मांगते। तो ये एक टेक्निकल फॉल्ट इंजन में आ गया था, जो फिल्टर में डस्ट का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो गया था, जिसकी वजह से लोड नहीं ले पा रहा था। क्योंकि बाराचट्टी में जब हमारा प्रोग्राम था तो वो वहाँ का जो हेलीपैड था उसमें काफ़ी धूल थी। वो धूल जो है उस इंजन में, उस फिल्टर में पूरा जमा हो गया है। उस वजह से हेलीकॉप्टर जो है उड़ नहीं पा रहा है। बड़ी मुश्किल से पटना हम लोग आए, लेकिन आपको हम इतना कहना चाहेंगे कि वो फ़िल्टर मशीन को भी हम लोगों ने सुबह मंगाने का काम किया है, दूसरी हेलीकॉप्टर की भी व्यवस्था की है, ताकि कल का प्रोग्राम जो है वो हमारा रद्द ना हो, मिस ना हो। इसलिए हम सोचे कि आप सब लोगों को चीज़ें जो हैं बता दें, पता चले हम वहाँ नहीं पहुँच पाए, कुछ लोग रूमर फैला दें, अफवाह उड़ा दें कि देखो आए नहीं, यानी वो चाहते नहीं हैं, ऐसी कोई धारणा आप लोग मत बनाइएगा। ख़ास तौर पे जगदीशपुर की जनता, हम आपसे फिर से हाथ जोड़ करके विनती कर रहे हैं कि वहाँ से लोहिया जी को भारी मतों से जिताने का काम कीजिए। और काराकाट से जो तीन तारा के जो प्रत्याशी, माले पार्टी के महागठबंधन के प्रत्याशी अरुण जी हैं, उनको भारी मतों से जिताने का काम कीजिए। और आरा सदर में अंसारी साहब को आप लोग तीन तारा पर बटन दबा करके भारी मतों से जिताइए। ये तेजस्वी यादव के उम्मीदवार हैं, कैंडिडेट हैं। और यहाँ कैमुद्दीन अंसारी जी आरा से नहीं लड़ रहे हैं, लोहिया जी जगदीशपुर से लड़ रहे हैं और अरुण जी जो हैं वो चुनाव काराकाट से लड़ रहे हैं। उनके साथ साथ तेजस्वी यादव भी चुनाव लड़ रहा है, ये भी आप लोग जहन में रखिए। आप लोगों का आशीर्वाद, आप लोगों का सहयोग, आप लोगों का समर्थन सभी लोगों पर बने, यही हम कामना करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार।